स्वागत है दोस्तों आप सभी का सिविल गुरुजी के Bridge Constructions ऑनलाइन मॉडल में। तो दोस्तों हमने पिछले वीडियो में 16 और 17 बामाक को हमने कंप्लीट रीड आउट कर लिया था कि इसको Pier Cap में किस तरीके से लगाएंगे। तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं 18, 19, 20। तो आज हम 18, 19 और 20 को रीड आउट करेंगे कि इसको पोजीशन पे किस तरीके से लगाया जाता है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो 18 आप देखेंगे यहाँ पे इसका शेप जो है कुछ रिंग टाइप का है, यानी कि ये हमारा रिंग का काम करेगा। और जो हमारा 19 और 20 है ये हमारे बाइंडर का काम करेंगे, जो हम Pier Cap में देखेंगे कि यह कहाँ पे लग रहा है। तो दोस्तों चलते हैं ड्राइंग की तरफ और जानते हैं 18, 19, 20 को कहाँ पे सेट करना है। तो इसको हम ड्राइंग में खोजेंगे कि हमारा बावाक नंबर 18, 19, 20 कहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों ये है हमारा Pier Cap का ड्राइंग, जहां पे हम 18, 19, 20 को खोजेंगे। तो यहाँ पे हम देखते हैं 18, 19, 20 कहीं पे नजर नहीं आ रहा है। तो अब यह नजर नहीं आ रहा है तो इसको देखने के लिए हम सेक्शन को खोजेंगे। तो यहाँ पे कहीं सेक्शन अगर कटा है तो उस सेक्शन को हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं विड्थ के अलोंग जो है हमारा सेक्शन डी कटा हुआ है। तो सेक्शन डी में ये सारी चीज़ें हमको डिटेल में क्लियर हो जाएंगी। तो सेक्शन डी ये है, तो सेक्शन डी को देखने के लिए हम देखेंगे कि सेक्शन डी कहाँ पे दिया हुआ है। तो ये हमारा सेक्शन डी है जहां पे हम 18, 19, 20 को खोजेंगे। तो 18, 19, 20 को यहाँ पे खोजेंगे तो यहाँ पे देखेंगे 18 नंबर ये दिया हुआ है, 19 नंबर ये दिया हुआ है और 20 नंबर ये दिया हुआ है। यानी कि जो हमारे तीनों बार थे ये क्लियर हो गए। अब देखते हैं कि ये कहाँ पे लगे हैं। तो 18 नंबर को आप देखेंगे ये आउटर रिंग है, जो कि हमने रेनफोर्समेंट शेड्यूल में देखा था कि ये रिंग का काम करेगा। तो यानी कि ये 18 नंबर जो हमारा है आउटर साइड में लगेगा, ये रिंग है। और जो हमारा 19 नंबर था और 20 नंबर था, तो 19 नंबर आप देख रहे हैं ये हमारे पॉइंट पॉइंट नजर आ रहे हैं। अब पॉइंट किस तरीके से नजर आएगा, तो मैंने आपको बताया कि जो हमारा Pier Cap का सेक्शन जो कटा हुआ है वो विड्थ के अलोंग कटा हुआ है, बीच से कटा था, ठीक है। अब बीच से जब कटेगा तो जो हमारे लेंथ के अलोंग रॉड गए हैं तो जाहिर सी बात है वो क्या होगा, वो कटेगा तो आगे से हमको पॉइंट नजर आएगा। तो ये जो हमारा 19 नंबर है ये सारे पॉइंट कुछ इसी तरीके से नजर आएंगे। और देखेंगे जब विड्थ के अलोंग सेक्शन कटा हुआ है तो ये आप देख रहे हैं ये पूरा रिंग हमको नजर आ रहा है, यानी कि ये विड्थ के अलोंग हमारा पूरा रिंग लग रहा है। तो ये हमको लगाना है, विड्थ के अलोंग में हमको रिंग अंदर की तरफ डालना है। तो अब चलते हैं 20 नंबर। तो 20 नंबर क्या है हमारा, यहाँ साइड में एक कोने में नजर आ रहा है और यहाँ पे कोने में नजर आ रहा है। तो ये 20 नंबर क्या है, ये हमारे विड्थ के साइड से you type का बना था, तो ये you type क्या है, दोनों साइड से हमारा कुछ इस तरीके से जाके ज्वाइंट होगा। तो अब ये क्लियर हो गई। तो अब चलते हैं 18 नंबर को हम डिटेल में जानते हैं रेनफोर्समेंट शेड्यूल के अकॉर्डिंग। तो ये हमारा रिंग टाइप का है, तो ये रिंग टाइप का जो हमारा दिया हुआ है तो इसका जो साइज है, तो साइज हम जानते हैं इसका साइज क्या है। तो 18 नंबर का जो बार है हमारा उसका डाया है हमारा 16 एम एम का, ये रिंग है 16 एम एम का हमको बनाना है कुछ इस तरीके से। और सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस जो हमको 125 एम एम रखना है, यानी कि यहाँ पे जो लेंथ है हमारा Pier cap का, वो Pier Cap का लेंथ कितना था, वो लेंथ था हमारा 12200 mm। तो 12200 mm का हमारा लेंथ है। इसी के अंदर जो हमारे पूरे रिंग लगने वाले हैं, यानी कि जो हमारा 12200 mm दिया हुआ है, इसी में हमको 125 mm का डिस्टेंस रखना है और इसी के बीच में हमको लगाना है। तो हमको नंबर जब निकालना होगा तो 12200 को माइनस करेंगे दोनों साइड कवर से और साथ ही 125 mm से हम डिवाइड करेंगे तो हमारा नंबर ऑफ रिंग आ जाएगा। तो हमको क्लियर हो गया, जो हमारा रिंग है वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक एक करके 125 mm, 125 mm के डिस्टेंस पे लगने वाला है। तो क्लियर हो गया दोस्तों। खुशखबरी है आप सभी के लिए, अगर आप ब्रिज को बनाना चाहते हैं और साथ ही ब्रिज इंडस्ट्री में आप अपने कैरियर को ग्रोथ करना चाहते हैं तो सिविल गुरुजी आप सभी के लिए लेके आए हैं ब्रिज का कोर्स, जिसमें हमारा पहला कोर्स है essential machinery in a bridge construction. इसको आप घर बैठे ही सीख सकते हैं कि कौन सी मशीनरी का क्या वर्क एक्टिविटीज है और साथ ही उस मशीनरी का क्या नाम है। इस कोर्स का प्राइस है मात्र चार सौ निन्यानवे रुपीस। और हमारा दूसरा कोर्स है bar bending schedule of bridge construction. इस कोर्स में आप थ्री डी मॉडल की हेल्प से सीख पाएंगे हर एक बार को किस तरीके से साइट पे प्लेस किया जाता है। और इस कोर्स का प्राइस है मात्र एक हजार आठ सौ सैंतालीस रुपीस। हमारा तीसरा कोर्स है advance BBS of box culvert. इस कोर्स में आप सीख पाएंगे कि शेयर की को अप स्ट्रीम में लगाया जाता है या फिर डाउन स्ट्रीम में लगाया जाता है और साथ ही थ्री डी मॉडल में सीख पाएंगे हर एक बार का कटिंग लेंथ। तो इस कोर्स का प्राइस है मात्र एक हजार नौ सौ निन्यानवे रुपीस। तो दोस्तों अगर आपको इन तीनों कोर्स के बारे में और डिटेल जानना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है और आप हमारी टीम से बात करना चाहते हैं तो नीचे दिए हुए नंबर nine triple one double zero one two three four पे कॉल भी कर सकते हैं। अब चलते हैं आगे। तो आगे हमारा क्या था, आगे आता है हमारा 19 नंबर। तो 19 नंबर हमारा कुछ यहाँ पे शो कर रहा है, यानी कि जो हमारा विड्थ है, ये विड्थ है जो हमारा यहाँ से नीचे से लेके ऊपर तक यहाँ पे वो बार लगने वाला है। तो अब ये बार कुछ इस तरीके से होगा, जो यहाँ पे पॉइंट नजर आ रहा है, जब हम इसको विड्थ के अलोंग काटे हैं, ये हमारा सेक्शन डी कुछ इस तरीके से कटा है। तो आप इमेजिन करिए जब आप इस साइड से देखेंगे तो यहाँ पे जो बार ऐसे लेंथ की साइड से जो आ रहे हैं वो कटेंगे, तो यहाँ पे हमको क्या होगा, पॉइंट पॉइंट नजर आएगा। क्लियर हो गया। अब इसी में हमारा 19 नंबर लगने वाला है। तो 19 नंबर का डायमेंशन चेक करते हैं, तो उसका डायमेंशन क्या है तो जानने के लिए हम चलेंगे रेनफोर्समेंट शेड्यूल में। यहाँ पे रेनफोर्समेंट शेड्यूल में हम देखते हैं जो हमारा 19 नंबर का बार है उसका डाया है 25 mm और हमको इसका स्पेसिंग दे रखा है 15 मल्टीप्लाई बाई 2। अब 15 मल्टीप्लाई बाई 2 का मतलब क्या है, ये आप फ्रंट से आप देखेंगे इस Pier Cap को तो यहाँ से एक फ्रंट नजर आएगा, जस्ट इसके अपोजिट साइड में जाएंगे तो वहां पे भी एक नजर आएगा। तो ये आगे का जो हो गया एक नंबर और पीछे का जो हो गया दो नंबर, तो यहाँ पे दो नंबर यही शो कर रहा है। अब चलते हैं 15, तो 15 क्या है, तो यहाँ पे 15 क्या है, इस हाइट में Pier Cap का जो हाइट है यहाँ पे 15 नंबर को प्लेस करना है, यानी कि 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसे करके हमें Pier Cap के हाइट तक सेट करना है। अब इस 15 नंबर को हमको इसी Pier Cap में सेट करना है, तो इसको कैसे सेट करेंगे, तो जो हमारा हाइट है उस हाइट में हम कवर को माइनस करेंगे और कवर को माइनस करने के बाद हम 15 से डिवाइड कर देंगे तो जो हमारा आंसर आएगा उतने ही इक्वल डिस्टेंस पे इसको रखना है। तो क्लियर हो गया, 15 नंबर इस साइड और 15 नंबर इसके बैक साइड में हमको सेट करना है। क्लियर हो गया। अब चलते हैं 20 नंबर। तो 20 नंबर हमारा इस कोने में सेट हुआ है और इस कोने में सेट हुआ है। अब इसका डायमेंशन देखते हैं। तो डायमेंशन देखने के लिए हम रेनफोर्समेंट शेड्यूल में चलेंगे। तो इसका डायमेंशन कुछ इस तरीके से दे रखा है, सी टाइप का। तो इसको सी टाइप का हमें बनाना है। अब देख रहे हैं आप यहाँ पे इसका जो बामाक नंबर है वो 20 नंबर है और बामाक नंबर 20 है और इसका जो डाया दे रखा है 25 एम mm का है, तो 25 एम mm का हो गया। अब चलते हैं यहाँ पे स्पेसिंग जो दे रखा है, तो स्पेसिंग भी यहाँ पे 15 मल्टीप्लाई बाई 2 दिया है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब जानने के लिए हम चलते हैं इसके ड्राइंग में। पर ड्राइंग में जाने से पहले एक बार इसका जो शेप है आप इसको देख लीजिए। तो जो शेप दे रखा है ये क्या हमारा Pier Cap का विड्थ है, उसका ये दे रखा है साइज, और जो ये हमारा है लेंथ के लॉन्ग लगेगा, ठीक है। क्योंकि जो हमारे फ्रंट पे आ रहे थे, जो हमारे लेंथ के फ्रंट पे आ रहे थे वो हमारे ये थे, ये बीच में लगेंगे। अब जो हमारा 20 नंबर है वो हमारा ये विड्थ के अलॉन्ग लगेगा, कुछ इस तरीके से लगेगा। जो हमारा Pier Cap दे रखा है उसको दोनों साइड से ऐसे हम ऊपर से लेके नीचे तक लगाएंगे। अब ऊपर से नीचे तक लगाने का क्या तरीका है ये जानते हैं। तो ये हमारा Pier Cap हो गया। तो Pier Cap में जो हमारे 19 नंबर थे यहाँ पे लग रहे हैं सेंटर पे। अब ये जो हमारा है बार, ये हमारा कुछ यहाँ से जो हमारा इस कॉर्नर पे और इस कॉर्नर पे क्या करेंगे, कुछ इस तरीके से जाके प्लेस होंगे। क्लियर हो गया। तो ये हमारे 15 नंबर आ रहे हैं ये भी। तो 15 नंबर हमको क्या करना है, जो हमारा डिस्टेंस ये है उसी डिस्टेंस पे हमको ये भी रख के इसको जो है प्लेस करना है। तो क्लियर हो गया। जो हमारा 19 नंबर है और 20 नंबर है वो किस तरीके से लगेगा एक बार और समझते हैं। तो 19 नंबर जो हमारा यहाँ पे फ्रंट पे लगेगा, ठीक इसका जो हमारा मल्टीप्लाई बाई 2 लिखा था रेनफोर्समेंट डिटेल में, तो वहां पे 2 का मतलब इसके जस्ट अपोजिट साइड में भी कुछ इस तरीके से होगा, वहां पे भी हमारा एक नंबर लगेगा। ये हमारा 2 नंबर हो गया। अब ठीक इधर हम विड्थ साइड में जब आएंगे तो इसका भी एक कोना बन रहा है और इसका भी कोना एक बन रहा है, जो कि हमारा 20 नंबर जो बार है वो यहाँ पे इस कोने में एक सेट होगा और एक इस कोने में सेट होगा। तो ये हो गया हमारे बामाक नंबर 18, 19, 20 जो हमने कंप्लीट इसको रीड आउट कर लिया, इसको समझ लिए हैं कि हमको पोजीशन पे किस तरीके से सेट करना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसके 21 नंबर के साथ, जहां पे हम 21 नंबर को सीखेंगे कि इसको Pier Cap में किस तरीके से सेट किया जाता है। तो आज के लिए अलविदा, जय हिंद।